हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपको बताने वाला हूं त्रिफला से मिलने वाले पांच बहुत ही अमेजिंग हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो ये कि इन बेनिफिट्स को हासिल करने के लिए किस किस तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और कितनी डोज में इसको आपको लेना चाहिए। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि त्रिफला क्या है, इससे आपको क्या क्या हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप किस तरह से इसको इस्तेमाल करेंगे इन बेनिफिट्स के लिए, तो ये वीडियो आप ही के लिए बनाई गई है दोस्तों। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, त्रिफला एक बहुत ही पॉपुलर ayurvedic medicine है जो कि बनती है तीन इंग्रेडिएंट्स की मदद से। पहली चीज़ जो इसमें इस्तेमाल होती है वो है आंवला, दूसरी चीज़ होती है बहेड़ा और तीसरी चीज़ होती है हरड़। ये तीनों एक तरह के फ्रूट्स होते हैं जिनको सुखा लिया जाता है और बराबर बराबर क्वांटिटी में लेके उनको पीस कर एक चूर्ण बना लिया जाता है और इस चूर्ण को ही कहते हैं त्रिफला चूर्ण। बहुत सारे अलग-अलग तरह के मल्टीपर्पज़ ट्रीटमेंट्स में इसको इस्तेमाल किया जाता है आयुर्वेदिक मेडिसिन में, और अब लेटेस्ट कुछ ऐसी रिसर्चेज भी हुई हैं जिसमें इसके बहुत सारे पोटेंशियल बेनिफिट्स के बारे में पता चल चुका है। ये देखा गया है कि अगर इन फ्रूट्स को आप अलग-अलग इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपको इतने अच्छे इफ़ेक्ट्स नहीं मिलते हैं जितने कि इनको एक साथ लेने से आपको मिलते हैं। एक तरह का सिनर्जिस्टिक इफेक्ट आपको इनको एक साथ लेने से मिलता है। तो इन इफ़ेक्ट्स की वजह से आपको जो बेनिफिट्स मिलते हैं दोस्तों, वो तो अभी हम आगे फर्दर बात करेंगे ही, बट उससे पहले अगर इस चैनल पर आप नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपके कुछ थॉट्स हों या कुछ आप जानना चाहते हो तो कमेंट में अपने थॉट्स भी ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए अब जान लेते हैं इन बेनिफिट्स के बारे में जो कि आपको त्रिफला का चूर्ण इस्तेमाल करने से मिलते हैं। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट जिसके लिए अक्सर लोग त्रिफला को इस्तेमाल करते हैं वो है कॉन्स्टिपेशन। दोस्तों, अगर आपको क्रॉनिक से क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन है और आपको पेट साफ नहीं होता है, उसकी वजह से आपको गैस रहती है और इस तरह की अलग-अलग प्रॉब्लम्स रहती हैं, तो त्रिफला आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया नेचुरल लैक्सेटिव का काम कर सकता है। हज़ारों साल से आयुर्वेदिक मेडिसिन में इसको इस्तेमाल करते आए हैं जो वैद्य होते थे पुराने ज़माने में आपके कॉन्स्टिपेशन को दूर करने के लिए। और अब बहुत सारी ऐसी रिसर्चेज भी हो चुकी हैं जिसमें ये बात प्रूव हुई है कि ये एक बहुत ही अच्छा नेचुरल लैक्सेटिव है और इसकी इफिकेसी करीब करीब इतनी ही होती है जितने की अदर ओटीसी मेडिसिन की जो कि आपको एज ए लैक्सेटिव दी जाती हैं। तो अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहती है तो आप रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हैं त्रिफला का। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि ये नॉन हैबिट फॉर्मिंग होता है, यानी इसकी आपको आदत नहीं लगती है। अगर आप कॉन्स्टिपेशन के लिए इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सिर्फ एक चम्मच या दो चम्मच triphala powder लेना है, डिपेंडिंग ऑन कि आपको कितना पुराना और कितना ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन रहता है। यानी करीब पाँच से दस ग्राम आप triphala powder ले लीजिए और उसको रात को सोते समय आप ऐसे ही फाँक लीजिए और ऊपर से गर्म पानी आप थोड़ा सा पी लीजिए। अगर आप इसको डायरेक्टली ऐसे नहीं लेना चाहते हैं तो पानी में मिलाकर घोलकर भी इसको आप पी सकते हैं, लेकिन पानी आपका हल्का गुनगुना होना ज़रूरी है, तभी आपको ये constipation के केस में बेनिफिट पहुंचाएगा। Constipation के साथ साथ अगर आपको और दूसरी डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स भी रहती हैं तो उसके लिए भी आप त्रिफला को इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी है आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए ये। अगर आपको एसिडिटी की शिकायत रहती है, गैस की शिकायत रहती है, ब्लोटिंग रहती है, पेट फूला रहता है, चढ़ा रहता है, या इनडाइजेशन आपको होती है, खाना ठीक से हज़म नहीं होता है, या फिर आपके पेट के अंदर अल्सर की आपको प्रॉब्लम है, तो इन सभी चीज़ों के अंदर त्रिफला का इस्तेमाल आप कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको इसकी मदद से मिलेंगे। अगर इन सभी प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए आप त्रिफला को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसका तरीका ये है कि आप एक ग्लास नॉर्मल पानी ले लीजिए और उसके अंदर एक से दो चम्मच triphala powder आप मिला लीजिए, यानी करीब पाँच से दस ग्राम triphala powder आप उसमें भिगो दीजिए और उसको रात भर ऐसे ही रहने दीजिए। सुबह जब आप उठते हैं तो खाली पेट आपको इस पानी को छान के पी लेना है। नीचे नीचे जो आपका वो triphala powder बचेगा, उस triphala powder में अगेन आप पानी मिला लीजिए करीब एक ग्लास और उसको फिर से रख दीजिए और इस पानी को एज it is आपको रात को सोते समय फिर से पीना है। रात को जब आप इसे पियेंगे तो उस टाइम आप इसको छानना नहीं है, इसको डायरेक्टली ऐसे ही पूरा पाउडर के साथ आप पी जाइए। और इस तरह से आपके जो पेट में ये सब प्रॉब्लम्स रहती हैं, जैसे कि गैस है, एसिडिटी है या अल्सर्स वगैरह की शिकायत अगर आपको है या इंडाइजेशन है, तो इन सभी चीज़ों में आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और आपका डाइजेशन इंप्रूव होना शुरू हो जाएगा और आपका लिवर भी स्ट्रेंथन हो जाएगा। त्रिफला आपके हेयर ग्रोथ को भी प्रमोट करता है। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, बाल बहुत ज़्यादा थिन हो गए हैं, आपके बालों का वॉल्यूम कम हो गया है, बाल बहुत जल्दी ग्रे होने शुरू हो गए हैं, या फिर बाल आपके ड्राई हैं और अच्छे नहीं दिखते हैं, तो इन सभी चीज़ों के लिए आप त्रिफला इस्तेमाल कर सकते हैं। त्रिफला जो है अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो इसकी वजह से आपके जो हेयर फॉलिकल्स हैं वो स्टिमुलेट होते हैं और जो आपके बालों की जड़ें होती हैं वो मजबूत बनती हैं, जिसकी वजह से नए बालों की ग्रोथ होती है और जो पुराने बाल होते हैं वो मजबूत होकर झड़ने से बच जाते हैं। और इसकी वजह से ना सिर्फ आपके जो बालों का वॉल्यूम है वो इम्प्रूव होता है, बल्कि इसके साथ साथ ओवरऑल जो आपकी हेयर हेल्थ है वो भी इम्प्रूव होती है। आपके बाल ज़्यादा शाइनी दिखते हैं और ज़्यादा हेल्दी दिखाई देते हैं। अगर आप अपने हेयर हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए और बालों को रीग्रो करने के लिए त्रिफला को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको लेना है दो चम्मच triphala powder और उसके अंदर आपको मिलाना है एक चम्मच हनी। इन दोनों चीज़ों को आप मिला के एक पेस्ट बना लीजिए और उस पेस्ट को सुबह खाली पेट आपको खाना है एक गिलास पानी की मदद से। इसके साथ साथ आप लोकली भी अप्लाई कर सकते हैं triphala powder का पेस्ट, लेकिन लोकल एप्लीकेशन के लिए आपको जो पेस्ट बनाना है उसमें आपको हनी इस्तेमाल नहीं करना है, उसमें पेस्ट बनाने के लिए आपको वाटर इस्तेमाल करना है।
वाटर की मदद से आप एक triphala powder का पेस्ट बना लीजिए और इस पेस्ट को अपने बालों की जड़ों में लगाइए नहाने से करीब आधा से एक घंटा पहले, और आधा एक घंटा इसको लगा रहने देने के बाद आप नॉर्मल पानी की मदद से अपने बालों को धो लीजिए और आप देखेंगे कि with in seven to ten days ही आपके जो बाल हैं उनकी हेल्थ इंप्रूव होनी शुरू हो जाएगी। आपके जो premature graying है वो भी कम होना शुरू हो जाएगा और आपके बाल झड़ना टूटना भी कम हो जाएंगे और काफ़ी हेल्दी दिखाई देने लगेंगे आपके बाल। दोस्तों, अगर आप वज़न घटाना चाहते हैं, weight loss करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी triphala powder एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है। बहुत सारी स्टडीज़ हो चुकी हैं जिसमें पाया गया है कि triphala powder आपका वज़न कम करता है, स्पेशली जो हमारी टमी के अराउंड फैट होता है, यानी तोंद होती है हमारी, उस फैट को मोबिलाइज़ करने में, उसको ख़त्म करने में इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट पाया गया है। इसके साथ साथ स्टडीज़ में ये भी पाया गया है कि triphala का इस्तेमाल रेगुलर करने से आपकी बॉडी की जो सेल्स होती हैं उनका एनर्जी अपटेक बढ़ जाता है, यानी वो ज़्यादा एनर्जी को बर्न करती हैं और आपका जो मेटाबॉलिक रेट है वो बढ़ जाता है। इसकी वजह से बॉडी के अंदर फैट डिपोजिशन होना जो है वो कम हो जाता है। तो अगर आप अपनी बॉडी में से फैट कम करना चाहते हैं, अपना वज़न घटाना चाहते हैं, नेचुरल कोई ऐसी चीज़ ढूंढ रहे हैं जो कि आपको weight loss करने में मदद करे, तो triphala एक बहुत ही बढ़िया और साइड इफ़ेक्ट फ्री चीज़ है जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप weight loss के लिए triphala को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए इसको आपको जो इस्तेमाल करने का तरीका है वो मैं बता देता हूँ। एक कप आप ले लीजिए बॉइलिंग वाटर, अच्छी तरह से खौला के आप पानी को ले लीजिए और उसको एक कप के अंदर डाल दीजिए। इस बॉइलिंग वाटर के अंदर आपको डालना है करीब एक टेबल स्पून triphala powder और इसको डाल के आप पाँच से दस मिनट के लिए ढक के रख दीजिए। इसको स्टीप होने दीजिए ताकि इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं, उसके जो एल्कलॉइड्स हैं और जो एक्सट्रैक्ट्स हैं वो पानी के अंदर आ जाएँ। इसके बाद आपको क्या करना है, जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, ठंडा इतना जितना कि आप पी सकते हो, तो इसके अंदर आपको जस्ट पीने से पहले एक चम्मच मिलाना है नींबू का रस और इसको मिला के आपको दिन में दो टाइम इस्तेमाल करना है। यानी ये चीज़, ये जो टी आप बना रहे हैं triphala वाली, ये आपको दिन में दो बार इस्तेमाल करनी है। एक बार लीजिए आप इसे सुबह खाली पेट और एक बार आप इसको ले लीजिए शाम के नंबर में, लगभग पाँच या छः बजे आप ले सकते हैं, खाना खाने से एक दो घंटा पहले। तो दो टाइम अगर आप इसको रेगुलरली इस्तेमाल करेंगे तो उससे आपकी बॉडी के अंदर जो फैट का डिपोजिशन है वो कम होगा और आपको weight loss करने में मदद मिलेगी। दोस्तों, triphala powder आपकी स्किन हेल्थ को भी इम्प्रूव करता है। अगर आपको रिंकल्स की प्रॉब्लम रहती है, आपकी स्किन ड्राई है या बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन आपकी स्किन पे हो रहा है या रिंकल्स आने लगी हैं, झुर्रियाँ होने लगी हैं या फिर आपको पिंपल्स की शिकायत रहती है, तो इस तरह की सभी skin problems के लिए triphala एक बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। triphala के अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है। विटामिन सी जो है वो आंवला के अंदर बेसिकली होता है और आप जानते हैं कि आंवला जो है विटामिन सी का सबसे रिचेस्ट नेचुरल सोर्स है। तो अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो ये सभी एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन सी जो है ये आपकी स्किन की इलास्टिसिटी को बढ़ाता है, आपकी स्किन को टोन अप करता है, रिंकल्स को दूर करता है, आपके रंग को निखारता है, झाइयों को या डार्क स्पॉट्स को दूर करता है और पिंपल्स के केस में भी आपको इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है तो उसको हाइड्रेट करने में भी triphala powder बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है।
अगर आप अपनी स्किन के लिए त्रिफला को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसका तरीका बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आपको इसको दो तरीके से इस्तेमाल करना होता है, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। इंटरनल इस्तेमाल के लिए तो आप इसे किसी भी तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, जो तीन चार तरीके मैंने आपको बताए हैं इससे पहले, उसमें से कोई सा भी तरीका अपनी सहूलियत के हिसाब से आप ले सकते हैं और इसको इंटरनली खाना इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। एक्सटर्नल इस्तेमाल के लिए आपको जो तरीका है वो मैं समझा देता हूँ। एक्सटर्नल इस्तेमाल के लिए आपको क्या करना है, आपको इक्वल क्वान्टिटी में लेना है triphala powder और बेसन। इन दोनों चीज़ों को आप मिला लीजिए और पानी की मदद से या फिर रोज़ वाटर की मदद से आप उसका एक पेस्ट बना लीजिए और उस पेस्ट को अपने फेस के ऊपर as a face pack apply कर लीजिए। करीब पाँच से दस मिनट तक या फिर इतनी देर तक जब तक वो सूख नहीं जाता है तब तक आप इसे लगे रहने दीजिए और उसके बाद ठंडे पानी से आप अपना फेस जो है उसको धो लीजिए। दिन में कम से कम एक बार आपको रोज़ाना ये फेस पैक लगाना है और इसको लगाने से आपकी जो स्किन है बहुत ज़्यादा तरोताज़ा आपको फील होगी, एक कसाव अपनी स्किन में फील होगा, एक शाइन आपकी स्किन में आएगी। जो डार्क स्पॉट्स और पिंपल्स या इस तरह के रिंकल्स आपके फेस पे हैं वो भी काफ़ी जल्दी आपको जाती हुई दिखाई देंगी। तो अगर आप अपनी स्किन को हेल्दी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप triphala powder को इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बहुत ही बढ़िया नेचुरल गिफ्ट है मदर नेचर की तरफ से आपके लिए, जो आपकी स्किन को हेल्दी बनाता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इसमें बताए गए जो टिप्स एंड ट्रिक्स थे त्रिफला को इस्तेमाल करने के, वो आपके ज़रूर काम आएंगे। आपने अगर कभी triphala powder इस्तेमाल किया है, उससे आपको कैसे बेनिफिट्स मिले हैं, अपने एक्सपीरियंसेस हमारे साथ कमेंट्स में ज़रूर शेयर करिएगा। अगर आपके कुछ सवाल हैं तो आप वो भी मुझसे पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो और इससे आपको कुछ भी फ़ायदा हुआ हो तो इसे एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले समय में भी आपको सभी वीडियोस हमारी देखने को मिलती रहे। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.